नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम केवल बीपीएससी पीआरटी एग्जाम की बात करेंगे, पेपर टू की, जो कि जनरल स्टडीज का था। आप देख सकते हैं उसकी सेकंड प्रोविजनल आंसर की है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये भी प्रोविजनल आंसर की है। कुछ यूट्यूबर्स या टीचर ये बोल रहे हैं कि final answer key है, ये बिल्कुल भी final answer key नहीं है। उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है सेकंड प्रोविजनल आंसर की। ऐसा बहुत कम बार होता है। बीपीएससी लीक से हटकर कुछ अलग काम करना चाहती है कि उन्होंने सेकंड प्रोविजनल आंसर की जारी की है, वरना एक आंसर की के बाद आपसे ऑब्जेक्शन मांगे जाते हैं और final answer key जारी की जाती है। लेकिन बीपीएससी या अलग से कोई काम करना चाहती है या इन सब में स्टूडेंट्स को बिजी रखकर वो ज़्यादा समय लेना चाहती है रिजल्ट को लेकर, जैसा कि उन्होंने अनुमानित बताया है कि वो मध्य अक्टूबर में, मिड अक्टूबर में अपना रिजल्ट जारी कर देंगे। तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट को इन सब में फंसाकर वो बिजी रखना चाहती है, उसकी मंशा ये भी हो सकती है, या फिर वो सच में कुछ अच्छा कार्य करना चाहते हैं। मुझे नहीं लगता इसमें दोबारा प्रोविजनल आंसर की जारी करने की कोई ज़रूरत थी, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं बदला है। आपको बिल्कुल भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, मैं चेक कर चुका हूँ। फिर भी आप चाहते हैं यदि मुझसे कोई चेक करने में हो सकता है कुछ गलती हो गई हो। इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन में बदलाव किया गया है। पहले बहुत सारे यूट्यूबर कह रहे थे इतने नंबरों पर आपको बोनस मिलेगा, इसमें इतने क्वेश्चन चेंज होंगे, इसके आंसर इतने हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हालांकि तीन चार प्रश्न ऐसे हैं जिनका आंसर बिल्कुल बदलना चाहिए, वो आपको मैं पहले ही वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं। लेकिन बीपीएससी ने इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन के आंसर में बदलाव किया है, कोई भी bonus marks नहीं है, केवल एक क्वेश्चन में बदलाव किया गया है। वो है मैथ का क्वेश्चन आपका, जिसमें एरिया है। पहले उसका आंसर क्या था, चार पाई दिया था इन्होंने, जो कि सरासर गलत था। उसका आंसर अब इन्होंने जो सही आंसर है वो मान लिया है चालीस पाई। इस क्वेश्चन के अलावा उन्होंने किसी भी आंसर में कोई भी बदलाव नहीं किया है।
चाहे तो आप चेक कर सकते हैं। इस क्वेश्चन के अलावा आपको शायद ही कोई क्वेश्चन मिलेगा, मुझे तो मिला नहीं है, हो सकता है मुझसे गलती हो गई हो, लेकिन इस क्वेश्चन के अलावा कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। लेकिन आपको निराश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये भी प्रोविजनल आंसर की है, मीन्स इसमें भी बदलाव होगा, final answer key ये नहीं है। बीपीएससी के द्वारा final answer key शायद इसके बाद जारी की जाएगी, वो फिर से ऑब्जेक्शन मांगेंगे और मुझे नहीं लगता है कि दोबारा से ऑब्जेक्शन लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि बीपीएससी को उन ऑब्जेक्शन पर ही बहुत ही संयमित तरीके से काम करना चाहिए और जो कि जायज़ है वो उनको सही करना चाहिए। तो ये बात थी बीपीएससी पीआरटी एग्ज़ाम की। तो यही सूचना मुझे आपको देनी थी। सबसे पहले तो ये final answer key नहीं है, आपको बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि आपके ऑब्जेक्शन को नहीं माना गया, जो कि जायज़ था। हो सकता है final answer key में आपका ऑब्जेक्शन माना जाए, ये भी प्रोविजनल आंसर की है। और मुझे लगता है शायद बीपीएससी ने कहीं ना कहीं ये इसलिए दी है कि कुछ बच्चे केवल सेट एक ही आंसर की से मैच नहीं कर पा रहे थे अपने आंसर्स, तो उन्होंने अब की बार सारे सेट की सीरीज की अलग-अलग आंसर की जारी की है। ये series A B C D. तो पहले काफ़ी लोगों को काफ़ी परेशानी आ रही थी, अब तक उनके सोशल मीडिया के माध्यम से जवाब और सवाल बीपीएससी के माध्यम तक पहुंच रहे थे, तो उन्होंने हाल फिलहाल में इसको जारी किया। और जो सबसे आसान जिसको चेंज करना था, जो कि सरासर दिख रहा था कि उसका 40 पाई होगा, तो वो उन्होंने बदलाव कर दिया है और अलग-अलग आंसर की बना के जारी कर दी है। तो आप बिल्कुल भी हताश ना हो, जल्द ही बीपीएससी के द्वारा मुझे उम्मीद है कि final answer key जारी की जाएगी और उसमें सभी जो जायज़ ऑब्जेक्शन है उनको माना जाएगा, उन पर बहुत अच्छे तरीके से विचार किया जाएगा। तो धन्यवाद साथियों, यदि आपको हमारी द्वारा दी गई सूचना अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्दी कुछ अच्छी सूचना के साथ आपके सामने रूबरू होंगे। धन्यवाद।